हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और वीडियो भी देखा करिएगा। मैथ की और जीएस की वीडियो पड़ती है तो मैथ की वीडियो शाम में पड़ती है और जीएस की वीडियो आपकी सुबह पड़ती है। तो आज हम पढ़ेंगे कुछ ट्रिक। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विभिन्न राज्यों के प्रमुख लोक नृत्य याद करने के ट्रिक क्या-क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहले हमारा आता है कथकली। तो कथकली कहाँ का लोक नृत्य है? तो कथकली है केरल का, और इसको याद करने का ट्रिक क्या होगा? करेले की कथा। फिर है हमारा भांगड़ा। भांगड़ा कहाँ का है? पंजाब का है। पंजे में भांग डालो, थोड़ा फनी है वैसे, भांगड़ा सबको याद हो जाता है कि भांगड़ा कहाँ का है, पंजाब का है। फिर आता है हमारा घूमर। तो अगर किसी ने भी घूमर घूमर गाना देखा होगा तो उसको तो ये याद ट्रिक की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो घूमर कहाँ का है हमारा? राजस्थान का है। राजा तुम घूमो। फिर है हमारा बीहू। बीहू कहाँ का लोक नृत्य है? बीहू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये असम का है, तो इसको याद करने का ट्रिक है असम की बहू। बहू से हमारा हो जाएगा बीहू। फिर है हमारा अरुण के मुखौटा, अरुण का मुखौटा होगा सॉरी, तो इससे हो जाएगा हमारा मुखौटा। मुखौटा कहाँ का लोक नृत्य है? अरुणाचल प्रदेश का है, तो अरुण का मुखौटा। फिर है हमारा गुज, यहाँ पे गरबा होगा सॉरी, गुजरात का, टाइपिंग मिस्टेक हो गई, गरबा। तो गरबा कहाँ का है? गुजरात का है। तो इसको याद करने का ट्रिक क्या है? गुजर गई गरीबी। फिर है हमारा छऊ। तो छऊ कहाँ होता है? छऊ हमारा झारखंड में होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको याद करने का ट्रिक क्या है? झाड़ू में छाऊ। फिर हमारा आता है गढ़वाली। तो गढ़वाली कहाँ का है? उत्तराखंड का है। यूके में गंडा, यूके में गंडा। हमारा अंधेरे में कच्ची पूरी खाई खाई, आंध्रा, कच्ची। थोड़ा ये अजीब सा हो गया है, तो तो चलिए हम आपको बताते हैं। कचिप, कचिप कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। और इसका ट्रिक क्या है? अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई खाई, ठीक है, अंधेरे में कच्ची पूड़ी खाई मतलब कचिप कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। फिर हमने ऊपर पढ़ा था गाड़ी कहाँ का है? छतरी की, छतरी में गाड़ी, छत्तीसगढ़। फिर है हमारा धमाल। धमाल कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश का है, हिम्मत की धमाल। फिर हमारा आता है मंडी, तो गोवा की है, तो इसका ट्रिक है गोवा की मंडी। काठी हमारा कहाँ का लोक नृत्य है? पश्चिम बंगाल का है। और इसका ट्रिक क्या है? बंगले की काठी, काठी का घोड़ा।
फिर हमारा आता है लावड़ी। तो लावड़ी कहाँ का है लोक नृत्य? ये है मेघालय का। तो इसका ट्रिक क्या है? मेघ लाओ, लाओ से हमारा लावड़ी, थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है ना, लाओ लावड़ी। फिर है हमारा चोंग। चोंग कहाँ का है? नागालैंड का है। और इसका ट्रिक क्या है? नाग की चोंच होती है ना, वैसे होती तो नहीं है लेकिन हम ट्रिक बना रहे हैं, तो नाग की चोंच, नागालैंड, चोंग। फिर है हमारा उड़ीसा। तो उड़ीसा का क्या होता है? ओडिसी। और इसका ट्रिक है उड़ी उड़ी बबा। फिर हमारा आता है यक्षगान। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ का लोक नृत्य है? कर्नाटक का है। तो कर्ण, जिसे हम कान कहते हैं, कान में करो यक्षगान। हम्म। फिर हमारा आता है राउफ। राउफ कहाँ का लोक नृत्य है? जम्मू कश्मीर का है। जम्मूरा, जम्मूरा याद कर लीजिए, जम्मू और रा से राउफ। फिर है हमारा भारतनाट्यम। ये कहाँ का है? तमिलनाडु का है। तुम मिले भरत, तो तुम से हो जाएगा तमिलनाडु और भरत से हो जाएगा भरतनाट्यम। फिर हमारा आता है रासलीला। तो रासलीला कहाँ का लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश का है। और इसका ट्रिक क्या होगा? उत्तर की रास। फिर है हमारा अगला टॉपिक, सभा के प्रमुख सदस्य। इसका ट्रिक क्या होगा? राधा के श्याम आज गोकुल के सरदार हैं। तो राधा से हो जाएगा राधा कृष्णन, के से हो जाएगा के एम मुंशी, श्याम से हो जाएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी, आ से हो जाएगा अंबेडकर और जा से हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू और गोकुल से हो जाएगा गोविंद वल्लभ पंत और के, तो के से हो जाएगा के टी शाह और सरदार से हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये क्या है? सभा के प्रमुख सदस्य हैं, ठीक है। फिर है हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ के पांच स्थायी सदस्य याद करने के ट्रिक, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य होते हैं? पाँच। तो इसको हम कैसे याद करेंगे? कार में एफ पी, तो सी से हो जाएगा चाइना, ए से अमेरिका, आर से रसिया, एफ से फ्रांस और बी से ब्रिटिश, मतलब कार में एफ बी। फिर है हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा कौन कौन सी है? शाहरुख, शाहरुख का फेस, तो एस से हो जाएगा स्पेनिश, आर से रशियन, एफ से फ्रेंच, ए से अरबी, सी से चीनी मतलब चाइना, ई से इंग्लिश। तो ये क्या है हमारे संयुक्त राष्ट्र संघ के भाषा हैं। कितने हो गए? छः। छः भाषा कौन कौन से हैं? शाहरुख का फेस, तो एस आर मतलब आप एस आर का फेस भी कह सकते हैं। एस से हमारा स्पेनिश, रशियन, फ्रेंच, अरबी, चीनी, इंग्लिश। फिर है हमारा राज्यों का गठन, तो इसका ट्रिक, आम गुनाह ही मेघ मंत्रशीट कर। तो सबसे पहले हमारे राज्य का गठन हुआ था आंध्र प्रदेश का 1953 में, फिर हुआ था महाराष्ट्र का 1960 में, फिर हुआ था गुजरात का 1960 में, फिर हुआ था नागालैंड का 1963 में, हरियाणा का हुआ था 1966 में, हिमाचल प्रदेश का हुआ था 1961 में और मेघालय का हुआ था 1972 में, मणिपुर का हुआ था 1972 में, त्रिपुरा का हुआ था 1972 में, सिक्किम का हुआ था 1975 में और गोवा का हुआ था 1987 में और अरुणाचल प्रदेश का हुआ था 1977 और मिजोरम 19 सॉरी ना, अरुणाचल प्रदेश 1987 और मिजोरम भी 1987। But Indian state through with topic of cancer तो मीराज जेसीबी एट जीएमटी, ठीक है। प्रमुख कुंभ स्थल, तो कुंभ स्थल कौन कौन से हैं? प्रहरी नाव, ये तो ट्रिक हो गया। अब हम देखते हैं प्र से हमारा हो जाएगा प्रयागराज, जिसे हम जिसे पहले इलाहाबाद के नाम से था। हरि से हो जाएगा हरिद्वार, ना से हो जाएगा नासिक और उ से हो जाएगा उज्जैन। तो ये क्या है हमारे कुंभ स्थल है, जहाँ पे कुंभ का मेला लगता है। फिर है कुछ अनुवांशिकी रोग, ठीक है, वही क्लिप वही डॉट, तो व से हो जाएगा वर्णांधता, ही से हीमोफीलिया, क्ली से क्लीनेफेल्टर, प से पटाव सिंड्रोम, व से अरे वही से हो जाएगा साइलेंट, मतलब वही जो है वो हमारा साइलेंट रहेगा, सॉरी, ठीक है, वही बस ऐसे हमने अपने सुविधा के लिए डाल रखा है। ड से हो जाएगा डाउन सिंड्रोम और ट से हो जाएगा टर्नर सिंड्रोम। तो ये हमारे अनुवांशिकी रोग, वही क्लिप वही डॉट, वर्णांधता, haemophilia, Klinefelter, Patau syndrome, Down syndrome और टर्नर सिंड्रोम। फिर है हमारा थल सेना के क्रमबद्ध पद, ठीक है, तो थल सेना के कौन कौन से पद होते हैं उसको एक क्रम में कैसे याद कर सकते हैं आप। जेल में बिगड़ी क्योंकि कल मेरा कैप्टन लेट था, बहुत अच्छा है। तो जे से हो जाएगा जनरल, ला से हो जाएगा लेफ्टिनेंट जनरल, मेजर जनरल, मे से हो जाएगा मेजर जनरल और बिगड़ी से हो जाएगा ब्रिगेडियर, क से हो जाएगा कर्नल, ल से हो जाएगा लेफ्टिनेंट कर्नल, मेरा से हो जाएगा मेजर और कैप्टन तो कैप्टन है ही, और लेट से हो जाएगा लेफ्टिनेंट। थल सेना के पद हैं ये सब, ठीक है। फिर हो जाएगा सिखों के दस गुरु, जो थे ना सिखों के दस गुरु, तो इनको हम कैसे याद करेंगे? नानक अंगदान कर अमर हो राम के पास चले गए, लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली और कितनी बहादुरी से खुद गोविंद बन गए। तो नानक से हो जाएगा गुरु नानक, अंगदान से हो जाएगा गुरु अंगद, कर अमर से हो जाएगा गुरु अमरदास, गुरु रामदास राम से हो जाएगा, ठीक है। फिर अर्जुन से हो जाएगा गुरु अर्जुन, गुरु अर्जुन ने गोविंद, तो गोविंद से हो जाएगा गुरु हर गोविंद की राय ली, मतलब गुरु हर राय की। फिर हो जाएगा गुरु हर किसान किशन, गुरु तेग बहादुर और गुरु गोविंद सिंह। ये हो गए हमारे सिखों के दस गुरु। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट अपना भारत की स्थल सीमा पर पड़ोसी देश। तो ये बहुत ही मज़ेदार है। बचपन में एमबीए किया तो ब से हो जाएगा बांग्लादेश, च से हो जाएगा चीन, प से हो जाएगा पाकिस्तान, न से हो जाएगा नेपाल। एमबीए मतलब म्यांमार, भूटान और अफ़गानिस्तान। तो सबसे कम सीमा हमारी अफ़गानिस्तान के साथ लगती है और सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ। और अगर समुद्री तट का भी पूछे तो आठ हो जाएंगे, ठीक है। और फिर हमारा नेक्स्ट है बाबर के द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध, पान खा घर चल। तो वैसे हम इसको ऐसे भी आ सकते हैं, पानी पिया, खाना खाया और घर चले गए, ये भी एक ट्रिक है। तो पान से हो जाएगा पानीपत का प्रथम युद्ध, खा से हो जाएगा खानवा का युद्ध, घर से हो जाएगा घाघरा का युद्ध और चल से हो जाएगा चंदेरी। तो ये सब युद्ध किसने लड़ा था? बाबर ने लड़ा था। तो फ्रेंड्स ये हो गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब ट्रिक। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर ज़रूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।